सहारनपुर के प्रकृति कुंज हर्बल वाटिका में 10 प्रकार के तुलसी के पौधे लगे हुए हैं। हिंदू धर्म में जहां तुलसी पूजन को बहुत महत्वपूर्ण माना गया है, वहीं तुलसी के पत्तों से आयुर्वेदिक इलाज भी किया जाता है। 10 प्रकार की तुलसी के पौधों में व्यक्ति के शरीर में उपजी कई बीमारियों को ठीक करने की क्षमता होती है। आयुर्वेदिक चिकित्सकों की माने तो कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी भी तुलसी के पत्तों का अर्क पीने से ठीक हो जाती है। प्रकृति कुंज हर्बल वाटिका में लगे हुए 10 प्रकार के तुलसी के पौधों के विषय में विस्तार से जानकारी दी गई है। सहारनपुर के दिल्ली रोड स्थित प्रकृति कुंज हर्बल वाटिका के अध्यक्ष आचार्य अटल ने बताया कि रामा और श्यामा मुख्य रूप से दो प्रकार की तुलसी के विषय में अधिकतर लोगों को जानकारी है, लेकिन वनस्पति में तुलसी की प्रजाति 10 प्रकार की होती है। उन्होंने बताया कि हर्बल वाटिका में सभी 10 प्रकार की तुलसी के पौधे लगे हुए हैं। राजेंद्र अटल ने बताया कि आध्यात्मिक रूप से तुलसी के पौधे का पूजन किया जाता है। हिंदू धर्म में अनुयायियों के घर आंगन में तुलसी का पौधा आवश्यक रूप से लगा हुआ होता है।
प्राकृतिक चिकित्सक राजेंद्र अटल प्रकृति कुंज प्रांगण से मैं आपको बताना चाहूँगा ऐसे पौधे के बारे में जो आजकल सभी जगह, चाहे आपने गमले में लगाया या घर की बालकनी में लगाया या आप उसकी खेती कर रहे हैं। ये पौधा है तुलसी का, और तुलसी का नाम आपने सुनोगे रामा तुलसी, श्यामा तुलसी, लेकिन मैं दिखाऊंगा आपको, मेरे पास है दस प्रकार की तुलसी, रामा तुलसी, श्यामा तुलसी, नींबू तुलसी, बद्रीनाथ तुलसी, वन तुलसी और भी दूसरी प्रकार की तुलसियाँ मेरे चारों ओर मेरे पास देख रहे हैं। ये दिखाइए सर, ये है वन तुलसी। ये ऐसी तुलसी है जो सर्दी के महीने में भी फल फूल दे रही है, हरी भरी दिखाई दे रही है। और ये है बद्रीनाथ तुलसी। बद्रीनाथ तुलसी की खासियत यह है कि पंद्रह दिन इसके चार छः पत्तों का प्रतिदिन उबाल कर सेवन कर लें, किसी प्रकार की शुगर है पंद्रह दिन के अंदर शुगर नॉर्मल हो जाएगी। और तुलसी के बारे में माना जाता है कोई भी बीमारी हो, उस हर बीमारी में तुलसी उपयोगी है। तुलसी से समाप्त होने वाली तीस से चालीस बीमारी ऐसी हैं जो घर पर हम सामान्य तरीके से इसको दूर कर सकते हैं, किसी दवाई की आपको आवश्यकता नहीं। करना क्या है, इसकी सात पत्ती को उबालें पानी के साथ, और जब पानी एक तिहाई रह जाए तो घूंट घूंट भर के सुबह ही इसका सेवन कर लें। शाम को जब घर के अंदर प्रवेश करें फिर एक बार इस तुलसी को पत्तियों को बुलवाएं और सेवन कर लें। और इसके बीज, इसके बीजों की महिमा तो अपरंपार है। कैसी ही शरीर में शक्ति विहीनता हो, नपुंसकता हो, स्त्री हो, पुरुष हो, प्रमेह रोग हो, शरीर से पानी बहता हो, यौन रोग हो, उन सारे रोगों में तुलसी का बड़ा महत्व है।
एक वैज्ञानिक ने तो ये कहा है कि तुलसी के द्वारा हम कैंसर भी ठीक कर सकते हैं। 40 दिन तक अगर तुलसी का लगातार हम सेवन करें तो कैंसर भी हार मान जाता है। तो ऐसी ये भारत की अमूल्य घर घर में रखी जाने वाली, पूजा की जाने वाली तुलसी है, जिसका बड़ा महत्व है। और श्री राम ने भी जिस वाटिका में रहे थे वन के अंदर, वहाँ पर भी तुलसी का पौधा था। तो आज इस तुलसी से मिलिए। यहाँ पर 4-5 प्रकार की तुलसी तो यहीं दिखाई दे रही है और आपको मैं इसके अलावा भी और 10 प्रकार की तुलसी अभी दिखाना चाहूँगा। आइए मैं आपको दिखाता हूँ। ये है श्यामा तुलसी, सर्दी के कारण नष्ट हो गई है और पाले ने इसको नष्ट कर दिया। ये है मरवा तुलसी, पिपरमेंट तुलसी, और ये है वन तुलसी, इससे मिले। ये है नींबू तुलसी, श्यामा तुलसी। लो जी, बद्रीनाथ तुलसी। आइए ये देखिए, ये श्यामा तुलसी, ये रामा तुलसी है, ये मीठी तुलसी है, उधर नींबू तुलसी है, मसाला तुलसी, हिमालय तुलसी। तो हमारे पास ये इस प्रकार 10 प्रकार की अनेक तुलसी हैं जिनके गुण लगभग मिलते जुलते हैं। बीपी के लिए, ब्लड प्रेशर के लिए, हृदय रोगों के लिए, त्वचा रोगों के लिए, पेट रोगों के लिए। और आजकल जैसे सर्दी का मौसम चल रहा है, और फिर दूसरी ओर जब पिछले वर्षों में भारत में कोरोना आया, कोरोना में इन तुलसियों ने बड़ा काम किया। घर घर में तुलसियों की मांग बढ़ गई थी। हमारे पास भी अनेक लोग आते थे, हमसे पूछते थे, और हमने यहाँ लगभग 20,000 पैकेट सेवा भारती के माध्यम से निःशुल्क वितरण किए। लेमन ग्रास, तुलसी की पत्तियों को मिलाकर वो एक हर्बल चाय तैयार हो गई थी, जिसके पीने से सुबह शाम हमारे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती थी। और इम्यूनिटी का मतलब है हमारी रोग रोधी अक्षमता का बढ़ना। जब रोग रोधी अक्षमता बढ़ेगी तो किसी भी प्रकार के रोगों का असर हमारे शरीर पर नहीं होगा। हमने देखा कोरोना जैसी बीमारी की कोई दव-, अंग्रेजी दवाई भारत में उपलब्ध नहीं थी। लोग हॉस्पिटल में तो भर्ती हुए, लेकिन डॉक्टरों के पास केवल बचाव ही एक तरीका था। जिन लोगों ने अपने घर पर रहकर अजवाइन, तुलसी, कपूर जैसे प्राकृतिक आयुर्वेदिक गुणों वाले पौधों का, पत्तियों का, औषधियों का उपयोग किया, उन्हें किसी प्रकार का कोई भी कोरोना जैसी बीमारी असर नहीं डाल सकी। अभी भी आजकल एक बुखार आया, उस बुखार में हाथ पैर मुड़ गए लोगों के, उसको भी लोगों ने कहा ये भी कहीं विदेश से आया, उसमें भी ये सारी तुलसी बड़ी कारगर साबित हुई है। तो असंख्य गुणों से भरपूर है तुलसी। जो भी आप जानना चाहेंगे मुझसे बात कर सकते हैं तिरानवे उनसठ बीस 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 पर। मैं आपको निःशुल्क जानकारी दूंगा। सुबह से लगाकर शाम तक दिन के समय आप कभी भी मुझसे बातचीत कर सकते हैं तुलसी के बारे में भी और अन्य हर्बल पौधों के बारे में।